का व्यवसाइश शुरू करने के ठानी तीन साल का वक्त गुजारा और कारुबार पचास लाख रुपए तक पहुँचके आए इस प्रोफेसर ने गौले शहर में वो कर दिखाया है जो अब तक हिमाले की चोटियों पर भी होता आया था देखिए खास रुपोर्ट हिमालियन संजीवनी के नाम से मश्हूर कीडा जड़ी मश्रूम पीमत तक्रीबन दो लाख रुपए खिलो एक घर के भीतर इसकी खेती और मुनाफ़ा लाखों रुपए कहानी गौलियर के रहने वाले डॉक्टर एचेस गोस्वामी की है जो पहले एक निजी कॉलिज में प्रोपैसर थे दस साल नौकरी की लेकिन रास नहीं आये तब मश्रूम की खेती का विचार आया वियतनाम गए ट्रेनिंग हासिल की और अपने घर को ही लैब और खेत में सब्दील कर दिया घर में ही कोडी शेट मश्रूम जिसे कीड़ा जड़ी ही कहते हैं उगाना शुरू किया और तीन साल के अंदर कारोबार 40-50 लाक रुपैसर पहुंच गया ये विश्यो की सबसे यूनिक वराइटी है ये ऐसी मश्रूम है चूकि इसके रिजल्ट्स बहुत तेज हैं बहुत फास्त हैं ये बहुत अच्छा स्टैमना बूस्टर है इसलिए वर्ल्ड के जितने भी एथलीट्स हैं वो इस मश्रूम का गंजप्शन करते हैं इसलिए हाला कि साइन्टिफिक नेम कॉर्डिसेप मिलिटेरिस है तो ये जो हम लोग लेवरेटरी में वगाते ही हैं पूरी तरह से सेफ है वेजिटेरियन है शुरक्षत है तो हर किसी धर्म जाती का वेक्ति इसको खा सकता है पहाड़ी औ ठंडे इलाकों में मिलने वाली ये संजीवनी स्टेमिना बढ़ाने के लिए कारगर है शरीर में ऑक्सीजन की सप्लाई बढ़ाता है जोडों के दर्द में फाइदे मन है डायबिटीज, बलड प्रेशर, कार्डियेक प्रॉबलम के साथ-सार कैंसर के इलाज म इस मश्रूम वैवसाएं को सीखने के लिए प्रोफेसर गोस्वामी के पाद जूर जूर से लोग आ रहे हैं प्रोफेसर गोस्वामी ने इस मश्रूम को गाना शुरू किया था तब तीन लाख रुपए किलो के हिसाब से इसका बीज लाए थे लेकिन अब खुद की तयार लैब में इसका बीज तयार कर रहे हैं और पचास हजार रुपए किलो में बेज भी रहें ताकि और भी लोग इस वेवसाई से जुड़ सकी रहलात सेंथ बंसलम गौलियर